तेजस्वी इन्वेस्ट हैदराबाद एवं पीपुल फार पॉल्ट्री 36 गड़ के सयूंग तत्वाधान में दीन द्याल उपाध्या गोरगपुर उश्विद्याले परिसर में 18 अक्टूबर से तीन दिवसी इंडिया पॉल्ट्री एक्सप्रो का आयोजन किया जा रहा है। इस तीन दिवसी पॉल्ट्री एक्सप्रो का मुक उदेश पॉल्ट्री वेवसाय में विक्सित हो रही नई वेग्यानिक तक्नीकी के जानकारी ग्रामीर और शहरी छेतरों में छोटे से छोटे पॉल्ट्री फार्मरों को उपलत कराना है। इस समद्द में गोरगपुर नि कि दिवसी पॉल्ट्री जो एक्सपो लग रहा है दिन दियाल उपाध्या है यूवर्षिटी गोरगपुर में उसका मुक उत देश एक ग्रामीर अंचलो की जो पॉल्ट्री है और अर्दशहरी छेतरों की जो पॉल्ट्री है उसको सही तक्नीकी ज्यान जो जो भी नए वेग्यानिक अनुसंधान हो रहे हैं ताकि नए वेग्यानिक तरीके से पोल्ट्री फार्मर जो फार्मिंग करें और लाबदायक फार्मिंग कर पाएं क्योंकि आज की तारिक में पोल्ट्री फार्मिंग हो या कोई बेवसाय हो तो फायदा और नुकसान तलवार कि धार में चलने जैसा है जरासी कोई कमी रह जाए या वैग्यानिक तकनीकी से आप फार्मिना करें तो नुकसान होने की समभावना पड़ जाती है तो इसमें दूसरा दिन हो बहुत महत्पूर्ण है क्योंकि पोल्ट्री वेवसाय से जुड़े हुए जो वैग्यानिक है और अच्छे अच्छा उत्वादन ले सकें कि किसी प्रकार हमारा जो मुख्योद्देश एक तरीके सरकार का ध्यानी सोरा अगर्शित करना कि भारत में इसे बना सिर्ब भारत की बात हम करें पूरे विश्व में वैश्विक को पोशन एक बहुत बड़ी समस्या है जिसमें लो लोगों को मन में भांतियां के के अंडा मांसा हरी ए यह कि साका हरी है तो हम जयानकारियां देंगे बहुत Neprove 강豆 ओन के ऑंडे हैं जो कमर्शिलB Especially कि अब מुर्दय या पाली जाती हैं मुर्गेन होते और सरव बते सत्र जब तक दिसेशन की प्रकरिया नहीं होगी तब तब गुगल पर भी सर्च करेंगे और महात्मा गांधी के आटो बायोग्राफी देखेंगे, उसमें उनने कहा है, कि जो वेक्ती दूद पी सकता है, वह इन अनिसेचित अंडों का भी सेवन कर सकता है, क्योंकि दूद साकाहरी है, तो अनिसेचित अंडा भी साकाहरी है, अगर तुझा उत्पन नहीं हो सकता,